Hello friends, welcome to sahosoft solutions. दोस्तों, जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो में हमने टू वे डेटा बाइंडिंग के बारे में देखा, अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर विजिट करिए, क्योंकि two way data binding Angular का बहुत ही इम्पोर्टेंट फीचर है। अगर आपने नहीं विजिट किया है तो एक बार ज़रूर विजिट करिए। आज आज के वीडियो में हम बात करेंगे पाइप्स के बारे में, very important topic in Angular. Pipes क्या होता है, कितने तरीके के पाइप होते हैं, मतलब कैटेगराइजेशन ऑफ पाइप, इन सारे चीज़ों के बारे में हम देखेंगे कि पाइप का क्या इम्पोर्टेंस है एंगुलर के अंदर, क्योंकि एंगुलर में जो हम एप्लीकेशन डेवलपमेंट करते हैं, एप्लीकेशन डेवलप करते हैं, वो होता है फ्रंट एंड डेवलपमेंट, और फ्रंट एंड डेवलपमेंट में पाइप का कितना इंपॉर्टेंट रोल है ये वीडियो आपको बताएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और सबसे पहले हम बात करते हैं पाइप होता क्या है। देखिए, पाइप को यूज करके हम किसी भी डेटा को ट्रांसफॉर्म करते हैं डिजायर आउटपुट में। तो बात आती है कि किस डेटा को किस फॉर्मेट में हम ट्रांसफॉर्म करते हैं। देखिए, जब हम सर्वर साइड कोडिंग करते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे फंक्शंस अवेलेबल होते हैं किसी भी डेटा के फॉर्मेट को चेंज करने के लिए। जैसे मान लीजिए कि हमारा डेटा आ रहा है, एम्प्लॉय का नेम आ रहा है, किसी भी केस में उसको हमें फ्रंट एंड पर किसी भी डेटा के अंदर, किसी भी पेज के अंदर हमें अपर केस में, लोअर केस में, टाइटल केस में दिखाना है, तो सर्वर साइड कोडिंग बहुत ईजी है। बहुत सारे फंक्शंस है जिसको यूज करके हम उसको डेवलप कर लेते हैं, ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं। लेकिन बात जब होती है क्लाइंट साइड की, तो यहाँ पर हम स्टक हो जाते हैं कि कैसे हम इसको यूज करें। तो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए आता है एंगुलर का पाइप। पाइप क्या करता है कि क्लाइंट साइड किसी भी डेटा को एज ए इनपुट लेकर डिफरेंट आउटपुट में कन्वर्ट कर देता है। जैसे एम्प्लॉय का नेम दिखाना है हमें टाइटल केस में, अपर केस में और लोअर केस में, तो हम easily with the help of pipe कर सकते हैं। कोई भी डेट ऑफ बर्थ आ रहा है तो डेट पाइप को यूज करके हम short date, long date, D D M M Y, M M D D Y Y, जिसमें भी फॉर्मेट में चेंज करना हो कर सकते हैं। करेंसी में डॉलर, I N R, pound में दिखा सकते हैं, या फिर जेसन को हम कन्वर्ट कर सकते हैं। अलग अलग डेटा को अलग अलग फॉर्मेट में हम चेंज कर सकते हैं। डेसिमल होता है, परसेंटेज होता है, बहुत सारे पाइप होते हैं जिसके बारे में बात हम करेंगे, कौन कौन से बिल्ट इन पाइप होते हैं इसकी बात हम करेंगे अभी, ठीक है। तो Angular pipes can be use to transform data to desire output, जो मैंने बताया अभी। Pipe takes in a data input and transform data to a different output. Different output में हम इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। दूसरी चीज़ कि जो लोग angular जेएस पढ़े होंगे, एंगुलर का पहला वर्जन एंगुलर 1.0 या फिर angular जेएस अगर आपने पढ़ा होगा, तो वहाँ पर इस पाइप को हम फिल्टर के नेम से जानते थे। इसी, इसी पाइप को हम फिल्टर के नेम से जानते थे, ठीक है, फिल्टर के नेम से।
फिल्टर के नेम से हम जानते थे। अगर फिल्टर आप जानते हो समझिए कि वही ये पाइप है। यहाँ पर एंगुलर 2 से अभी तक इसको हम पाइप्स के नाम जानते हैं। ये पाइप ऑपरेटर है, इसी को यूज करते हैं हम किसी भी डेटा को ट्रांसफॉर्म करने के लिए। Pipe in Angular are use to transform the data before displaying the browser. Browser में दिखने से पहले किसी भी डेटा को हम ट्रांसफॉर्म करते हैं without changing the actual value. Actual value को हम चेंज नहीं करते। ध्यान रखिएगा कि हमारा एक्चुअल वैल्यू वही रहता है, ऐसा नहीं कि एक्चुअल वैल्यू चेंज हो जाएगा। बस हम उनको दिखाने से पहले एच टी एम एल पर चेंज कर लेते हैं, मतलब क्लाइंट साइड चेंज करते हैं। अगर मान लीजिए कोई डेटा आ रहा है हंड्रेड, तो उसको हमें डॉलर में कन्वर्ट करना है, तो डॉलर के कन्वर्ट कर एक्चुअल वैल्यू को चेंज नहीं करेगा, वो डॉलर का साइन लगा देगा, I N L का साइन लगा देगा, रुपीज का साइन लगा देगा, पाउंड का साइन लगा देगा। डेट आएगा तो डेट का एक्चुअल वैल्यू वही रहेगा, बस उसको डेट के फॉर्मेट को चेंज कर देगा, D D M M I Y D D M M, या फिर short date, long date, full date में कन्वर्ट कर देगा। इस तरीके के फॉर्मेट को हम चेंज करते हैं with the help of pipes. देखिए जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर दिखा रखा है कि यहाँ पर हम पासवर्ड ऐसे डाल रहे हैं, पाइप से चेंज करके स्टार स्टार में हम दिखा सकते हैं, या फिर हंड्रेड यहाँ पर हमने डाला और इसी में हंड्रेड डॉलर लग के आ रहा है, ना कि हंड्रेड को हम रुपीज़ से डॉलर में कन्वर्ट कर रहे हैं। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, एक्चुअल वैल्यू चेंज नहीं होता है। दूसरा चीज़ कि अगर मान लीजिए कि हमारा सिंटेक्स क्या होता है, जैसे इनपुट में हमने टेक्स्ट लिया, ये आपका जो डबल करली ब्रैकेट लगा हुआ है ये आपका इंटरपोलेशन है, ठीक है। इंटरपोलेशन के अंदर हमने क्या किया कि टेस्ट टेक्स्ट को टेस्ट को लिया, यहाँ पर ये लगा दिया हमने पाइप ऑपरेटर और यहाँ पर लिखा अपर केस, तो देखिए ये टेस्ट अपर केस में कन्वर्ट हो गया। इसी तरीके से अलग-अलग डेटा को अलग-अलग फॉर्मेट में हम चेंज करते हैं। ये आपका हमने अब फिल्टर लिख रखा है, यही पाइप है, दोनों सेम होता है, ठीक है। दूसरा चीज़ कि पाइप को अगर हम कैटेगराइज करें कि कितने टाइप्स का पाइप होता है, तो एक होता है बिल्ट इन पाइप्स और दूसरा होता है custom pipes. Built in pipe वो पाइप होता है जो सिस्टम हमें देता है, सिस्टम प्रोवाइड करता है, मतलब एंगुलर हमें प्रोवाइड करता है, उसको बस आपको यूज करना होता है, उसे हम बोलते हैं बिल्ट इन पाइप्स। जिसमें अगर आप कैटेगराइज करें तो पैरामीटराइज पाइप हो सकता है, नॉन पैरामीटराइज हो सकता है, चेनिंग हो सकता है। बिल्ट इन पाइप में बिल्ट इन पाइप जो हमें सिस्टम देता है, जिसके बारे में सिस्टम के अंदर लाइब्रेरी के अंदर लिखा हुआ है, मतलब एंगुलर के अंदर लिखा हुआ, उसको बस आपको यूज करना है। तो कुछ पाइप ऐसे होते हैं जो पैरामीटर लेते हैं तो उसको हम पैरामीटराइज पाइप बोलते हैं। कुछ ऐसे पाइप होते हैं जो बिना पैरामीटर के चलते उसे नॉन पैरामीटराइज पाइप बोलते हैं। सबका अलग अलग एग्जाम्पल हम करके देखने वाले आगे आने वाले वीडियोज में, ठीक है। चेनिंग पाइप मतलब एक ही डेटा पर मल्टीपल पाइप हम अप्लाई कर सकते हैं, बस उसका आउटपुट हमें देखना होता है, कोई आउटपुट ओवरराइट तो नहीं हो रहा है, उसका फाइनल आउटपुट तो चेंज तो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इन सारी चीज़ों को ध्यान रखते हुए हम एक ही डेटा पर मल्टीपल पाइप अप्लाई कर सकते हैं, चेनिंग पाइप उसे बोलते हैं हम। दूसरा चीज़ कि एक कस्टम पाइप होता है। कस्टम पाइप मतलब ये कि आप अपना पाइप बना सकते हैं, बिल्कुल ही एंगुलर के पाइप की तरह, जो बिल्कुल एंगुलर का पाइप जैसे upper case lower case title case हो गया, उसके जैसा अपना पाइप बना सकता है जो आपके अकॉर्डिंग काम करेगा। मतलब ऐसा कोई फंक्शनैलिटी जो एंगुलर के बिल्ट इन पाइप से आप नहीं कर पा रहे हैं, तो वो ऐसा फंक्शनैलिटी के लिए आप अपना कस्टम पाइप बना सकते हैं। फ़ायदा आपको ये होगा कि वो आपके अकॉर्डिंग काम करेगा। ये होता है आपका कस्टम पाइप। तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि पाइप होता क्या है। फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन होता आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिए, हम आपके कमेंट का जरूर रिप्लाई करेंगे। अगले वीडियो में हम बिल्ट इन पाइप के बारे में बात करेंगे, वहाँ पर एग्जाम्पल भी करके देखने वाले हैं। एक एक बिल्ट इन पाइप का एग्जाम्पल करेंगे जिसके बारे में हम कोड करके आपको दिखाएंगे कि कैसे वो काम करता है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, इसको हर जगह आपको यूज करना होगा। जब एंगुलर में डेवलपमेंट करेंगे, एंगुलर एप्लीकेशन को डेवलप करेंगे तो पाइप का रोल कहीं ना कहीं आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।